कि हम लोग कोरोना के संक्रमण से बाहर आए, जो दहशत है उससे हम लोग बाहर आए, बचेंगे तभी आगे कुछ कर पाएंगे। पहले उस पर हम लोग विजय पालें, बाकी चीज़ों को विजय हासिल होना अपने हाथों में। ये हवाई जहाज आएंगी और उसमें भी मजदूर आएंगी और उसमें भी आप मजदूरों से ही पूछ लीजिएगा, ज़्यादा बेहतर होगा, हमसे मत पूछिए।
सर, लोगों की अभी बहुत समस्याएं दूर हो रही है। तो अभी धनबाद के सीपीडीओ कार्यालय में एक अभी 4 मामला आया था जो संज्ञान में होगा आपके, कि वहाँ पर 100 बोरी चावल को कीड़े लग गए, बहुत सारे आंगनवाड़ी में और जितने भी रजिस्टर कॉपी ये सब बांटने थे वो बटे नहीं, गर्भवती महिलाओं को दवाइयाँ देनी जो एक्सपायर हो गई। फिर आपके द्वारा जो कुपोषण पखवाड़ा का अभियान किया गया था उसके फ्लैग्स जो जागरूकता के लिए फैलाने थे तो वो हुए नहीं, तो उस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है, वो अधिकारी भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे?
ये पर्टिकुलर धनबाद की संदर्भ में आप कह रहे हैं तो मैं इसकी संज्ञान आपके माध्यम से लेता हूं और इसकी जानकारी लेकर
हाँ हाँ सर। हाँ, और ये सर खबर को हम सर लगातार ये दिखा रहे, फिर भी सर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है इस पे।
अब क्या करें, इतने चैनलें आ गई हैं कि कितने चैनलों को देखूं, 24 घंटा टीवी के सामने बैठूंगा तो फिर आगे काम क्या कर पाऊंगा, इसलिए संज्ञान में
हाँ, क्योंकि सर एक गलत मैसेज भी जा रहा है ना अगर कोई जा।
नहीं, नहीं, बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात अगर आपने देखी है तो उसका संज्ञान सिस्टम लेगा और उस पर गलत है तो उस पर तो जांच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, आप ही बताइए। बिल्कुल इसमें कोई संकोच नहीं है, ना कोई किसी तरीके का हमें हिचक नहीं है इस काम को करने में। और बिल्कुल आने वाला समय में सरकार पूरे राज्य को एक बेहतर दिशा देने के लिए कुछ कड़े कदम उठाने जरूरी होते हैं, उन निर्णयों के साथ हम आगे बढ़ेंगे। हमने पहले भी कहा है कि चरणबद्ध तरीके से धीरे धीरे हम लोग इस बंदी को गति देने के लिए जो बेहतर और कारगर उपाय होंगे उसको करेंगे। उसके तहत आपने देखा पहले हम लोगों ने ग्रामीण क्षेत्रों में छूट दी, उसके अलावा जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ हैं उसमें कई शर्तों के साथ उसको भी खोलने का हम लोगों ने निर्देश दिया है। लगभग 30-33% के लोगों की जो कार्य क्षमता हो उसी हिसाब से लोग वहाँ कार्य करें, ऐसे आदेश निर्गत हुए हैं। तो इस तरीके से हालात को भी ध्यान में रखते हुए और राज्य को गति देने की दिशा में भी दोनों पहलू पर हम लोग काम कर रहे हैं और अभी धीरे धीरे आगे और निर्णय लेने हैं और भारत सरकार के भी कई दिशा निर्देश होते हैं, उसके अनुरूप निर्णय लिया जाएगा।
आप देख रहे हैं StarDNews, हर खबर का असर।